क्या आपकी भी बॉडी के अंदर बुरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है? क्या आपकी भी नसों में ब्लॉकेज रहती है? क्या आपके भी सीने में यानी चेस्ट के अंदर पेन या चुभन फील होती है और आप इसे बिना दवाई के ठीक करना चाहते हैं? क्या इसके लिए आप रोजाना मेडिसिन खा रहे हैं? तो आज की वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसके अंदर कुछ ऐसी जानकारी आपके लिए दी गई है जो आपकी दवाइयाँ छुड़ा देगी और आपको पूरी तरह से हेल्दी कर देगी। आपका हार्ट हेल्दी रहेगा, आर्टरीज में ब्लॉकेज नहीं आएगी। Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? मैं हूं Divya Sharma Dhawan और आज आपको जानकारी देने वाली हूं एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को बॉडी से कैसे बाहर करें, आर्टरीज से जमा हुआ बुरा कोलेस्ट्रॉल बॉडी से कैसे बाहर किया जा सकता है। एलडीएल कोलेस्ट्रॉल हमारी बॉडी के अंदर ब्लॉकेज को पैदा करता है और एचडीएल जो होता है वो एक गुड कोलेस्ट्रॉल है जो हमारी आर्टरीज की सुरक्षा करता है, प्रोटेक्ट करता है उसे। ऐसे तो कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए डाइट, लाइफस्टाइल, वेट मैनेजमेंट ये सभी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, पर इसके साथ साथ कुछ ऐसी home remedies भी हैं, कुछ ऐसी हर्ब्स भी हैं जो हमारी बॉडी के अंदर से बुरे कोलेस्ट्रॉल को यानी कि एलडीएल कोलेस्ट्रॉल को बाहर कर सकती हैं। तो आज मैं आपको तीन से चार ऐसी चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ। अगर इनमें से आपने दो भी अपनी डाइट में शामिल कर ली तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। आपका हार्ट हेल्दी रहेगा, आप हार्ट अटैक जैसी बीमारी से, ब्लॉकेज जैसी बीमारी से बचे रहेंगे, आपका बीपी हमेशा ही नॉर्मल रहेगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः मिनट की रहने वाली है और उन सभी लोगों के लिए काफ़ी वैल्यूएबल होगी जो इस समस्या के लिए रोज़ाना दवाई खा रहे हैं। वीडियो में आगे चलने से पहले आपको एक छोटी सी जानकारी और देनी थी कि अगर आप बहुत मोटे हैं और अपने आइडियल वेट पर आना चाहते हैं, आपको भी पता है हमारी बॉडी का मोटापा बहुत सारी बीमारियों का कारण है, या फिर आप अपने वजन से काफ़ी पतले हैं और अपने मसल वेट को गेन करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर एक नंबर दिखाई दे रहा है, उसके व्हाट्सएप पर आप मुझे यस लिख कर भेजिएगा, मेरी कॉल आपके पास ज़रूर आएगी। दोस्तों अब मैं बात करने वाली हूँ वीडियो के टॉपिक के बारे में और सबसे पहले हर्ब के बारे में। इसे हर्ब कहना बुरा नहीं होगा। ये दोस्तों है Garlic यानी कि लहसुन। लहसुन के अंदर सल्फर कंपाउंड पाया जाता है जिसे एलिसिन कहा जाता है। एलिसिन ही वो चीज़ है जो हमारी बॉडी में से एलडीएल कोलेस्ट्रॉल यानी कि बुरे कोलेस्ट्रॉल को बाहर कर सकता है। साथ ही साथ ये बीपी को कंट्रोल करने का काम करता है। इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो कि हमें कार्डियोवास्कुलर डिजीज से बचा कर रखते हैं और बुरे कोलेस्ट्रॉल को बॉडी से बाहर करके हमारे आर्टरीज को क्लीन करने का काम करते हैं। रोजाना कितनी मात्रा में लेना काफी है तो सिर्फ और सिर्फ इसे एक से दो कली लेना काफी होगा, वो भी गुनगुने पानी के साथ। आप सुबह खाली पेट इस दो कली लहसुन को चबाकर खा लीजिए, लेकिन अगर आपको एसिडिटी बहुत ज़्यादा बॉडी में बनती है तो आपने एक गिलास पानी के अंदर दो कली लहसुन को क्रश करके डालना है और उबाल कर फिर इसका जस्ट पानी पी लेना है। दोस्तों बात करते हैं दूसरी और साधारण सी चीज़ के बारे में, लेकिन ये औषधि से भरी हुई है, वो है ग्रीन टी। ग्रीन टी हमारे शरीर के अंदर से, हमारे गट सिस्टम से फैट को बाहर करने का काम करती है। हमारी आर्टरीज में जमा हुए प्लाक को, आर्टरीज में जमा हुए बुरे कोलेस्ट्रॉल को, एलडीएल को बाहर करने का काम करती है। इसके अंदर एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी भरी हुई है। ये हमारे हार्ट को हेल्दी रखती है, हमारी बॉडी के फैट को भी रिमूव करती है अगर आप सही लाइफस्टाइल स्पेंड करते हैं। दोस्तों, इसका सेवन आप दिन में दो से तीन कप ग्रीन टी बहुत ही आसानी से पी सकते हैं। दोस्तों, तीसरी चीज बहुत ही कमाल की है और आप इसका सेवन रेगुलर कर सकते हैं और इसके बहुत सारे और भी फायदे हैं, वो है धनिए के बीज। धनिए के बीज ना केवल हमारे बुरे कोलेस्ट्रॉल को बॉडी से बाहर करते हैं, बल्कि ये हमारे बालों को स्ट्रांग बनाते हैं, बालों को हेल्दी करते हैं, स्किन पर ग्लो लाते हैं, आंखों की रोशनी को बढ़ाने का काम करते हैं, थायराइड जैसी समस्या से हमें बचा कर रखते हैं और थायराइड को क्योर भी करने का काम करते हैं। इसके अंदर फाइबर काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है, ये बुरे कोलेस्ट्रॉल को बॉडी से बाहर करता है और ये एक एनर्जी ड्रिंक, एक डिटॉक्स ड्रिंक की तरह हमारी बॉडी के अंदर काम करता है। ये धनिए के बीज हमारी बॉडी के अंदर पाचन शक्ति को भी बढ़ाने का काम करते हैं। इसका सेवन करने का बहुत ही साधारण सा तरीका है। रात को आपने एक चम्मच धनिए के बीजों को एक गिलास, कांच के गिलास के अंदर भिगो कर रख देना है। सुबह इस पानी को उबाल लीजिए। जब ये उबल जाए, इसका छान कर नॉर्मल टेम्परेचर पर आने के बाद सिप सिप करके बैठ कर पी लीजिए। ये आपकी बॉडी में वो सभी काम करेगा जो फायदे मैंने आपको बताए हैं। दोस्तों, अगले औषधि के बारे में बताऊं वो है मेथी दाना। मेथी दाना ना केवल डायबिटीज को क्योर करता है, इसके अंदर anti inflammatory, antioxidant property भरी पड़ी है जो कि हमारी बॉडी के अंदर खून को बढ़ाने का काम करता है, जो हमारी बॉडी के अंदर जॉइंट पेन जैसी समस्या को दूर करने का काम करता है, ये बॉडी के आर्टरीज को क्लीन करने का काम करता है। दोस्तों, इसके इतने सारे फायदे हैं, बस इतना ध्यान रखिएगा कि इसकी मात्रा आपने सीमित लेनी है, यानी कि आधा चम्मच मेथी दाना रात को पानी में भिगो देना है और सुबह इस मेथी दाने को भी चबा कर खा लीजिए और इसका पानी भी पी लीजिए। और आगे जैसे गर्मियां आ रही हैं तो आपने मेथी दाना कम कर देना है, यानी कि एक बटा चार चम्मच ही मेथी दाना कर देना है और इसका नियमित कम से कम 20 से 25 दिन तक रेगुलर सेवन करने से आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। इस मेथी दाने के अंदर फाइबर काफी अच्छी मात्रा में होता है क्योंकि हमारी बॉडी से बुरे कोलेस्ट्रॉल को बाहर करता है और बॉडी को पूरी तरह से डिटॉक्स कर देता है। लास्ट चीज बहुत ही दमदार है, इसका सेवन हर एक इंसान को जरूर करना चाहिए और वो है आंवला। आंवला के अंदर एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं। इसके अंदर काफी अच्छी मात्रा में विटामिन सी होता है। ये हमारे पाचन तंत्र को दुरुस्त करता है। नसों का सख्त होना या नसों में अकड़न होना या कार्डियोवास्कुलर डिजीज होना, यानी कि हार्ट की प्रॉब्लम होना, ये सभी से हमें बचा कर रखता है। तो आप इसका सेवन, इनमें से किसी भी एक से दो चीज़ का सेवन रेगुलर करके आप जो ढेरों मेडिसिन ले रहे हैं बुरे कोलेस्ट्रॉल को बॉडी से बाहर करने के लिए और अपनी किडनी को खराब कर रहे हैं, उनसे छूट जाएंगे।
ये इन्फॉर्मेशन, ये जानकारी यहीं तक थी। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप ज़रूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं और आप ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस करिएगा और ऑल नोटिफिकेशन बटन पर भी क्लिक कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.